Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आपको एक से दो साल तक के बच्चे के लिए बहुत ही प्यारी सी पार्टी वियर फ्रॉक बनाना सिखाऊंगी। वीडियो को स्टार्ट करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएं। सबसे पहले हम फैब्रिक को फोर लेयर में फोल्ड कर लेंगे और उस पर टॉप की मार्किंग करेंगे। शोल्डर के लिए 4.5 इंच की मार्किंग करेंगे और 4.5 इंच डाउन आएंगे। चेस्ट की मार्किंग के लिए चेस्ट साइज़ यानी 24 को 4 से डिवाइड करके 6 पर मार्किंग कर लेंगे और 1 इंच मार्जिन के लिए रख लेंगे। इसी तरह हम वेस्ट की भी मार्किंग कर लेंगे और टॉप को कट कर लेंगे। हम सेम पैटर्न नेट फैब्रिक पर कट कर लेंगे और उस पर 2.5 बाई 2.5 का स्क्वायर नेक ड्रॉ कर लेंगे। अब हम नेक लाइन पर सिलाई कर लेंगे और आर्म होल पर भी सिलाई कर लेंगे और फैब्रिक को पलटकर सीधा कर लेंगे। इसी तरह हम बैक पार्ट पर भी नेक बना लेंगे। अब हम दूसरे कलर के नेट फैब्रिक पर फ्लावर की शेप कट कर लेंगे और इन नेट फैब्रिक के फ्लावर को टॉप के फैब्रिक पर फैब्रिक ग्लू ग्लू की मदद से पेस्ट कर लेंगे और उस पर नग चिपका लेंगे। अब हम बॉटम पार्ट की कटिंग करेंगे। इसके लिए हम ब्लैक फैब्रिक को डबल फोल्ड कर लेंगे और उस पर हल्का सा कर्व देते हुए 12 इंच की मार्किंग कर लेंगे। यहाँ हम स्कर्ट की लेंथ 14 इंच लेंगे और एक सर्कुलर पैटर्न ड्रॉ करके कट कर लेंगे। इसके बाद हम 14 इंच की लेंथ के नेट फैब्रिक को वेस्ट साइज़ 24 इंच के अकॉर्डिंग गैदर्स बना लेंगे। अब हम नेट फैब्रिक में से 11 इंच के एक सेम सर्कुलर पैटर्न कट कर लेंगे और उस पर फ्लावर की तीन लेयर पेस्ट कर लेंगे। टॉप के शोल्डर्स अटैच करके फिटिंग लाइन पर सिलाई कर लेंगे और फ्रॉक में बेल्ट अटैच कर लेंगे। हमारा टॉप और बॉटम पार्ट तैयार हो गया है। अब हम दोनों पार्ट को एक साथ अटैच कर लेंगे। हमारी पार्टी वियर फ्रॉक बनकर तैयार हो गई है। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन को दबाएं।